साल 2018 शुरू हो चुका है हर साल की तरह हम सभी ने अपने लिए नए प्लान्स बनाये होंगे इन में अपनी पसनल, प्रोफेशनल लाइफ, सेहत, लाइफ अस्टाइल, डाइट चार्ट आदी को लेकर प्लानिंग की होगी बाकी जरूरतों से अलग हम सभी की सबसे बड़ी जरूरत है हमारी सेहत वो कहावत तो आपने सुनी ही होगी की सेहत अच्छी तो सब अच्छा वैसे यह बात सच भी है जब हमारा स्वास्थ्य अच्छा होता है तो हम हर दुख, परेशानी, मुसीबत सबसे लड़ने को तयार हो जाते हैं लेकिन सेहत बिगड़ने पर दुनिया का आराम भी बुरा लगने लगता है ऐसे में स्वास्थ्य का ख्याल रखना हमारी पहली प्राथमिक्ता बन जाती है कई बार ऐसा भी होता है कि हम लाख कोशिशे कर ले लेकिन स्वास्थ्य बिगड़ ही जाता है इसके लिए आज हम आपकी राशी के अनुसार कुछ ऐसी बाते लेकर आये हैं जिनका ख्याल रखकर आप अपने स्वास्थ्य को और भी बहतर बना सकते हैं तो आये जानते हैं पूरी बात मेश राशी मेश राशी वाले जातक सिर और मस्तिश्क से जुड़ी बीमारियों से परेशान रहते हैं इन्हें जरूरत से ज्यादा सोचने की आदत होती है जिस वजह से ये सिर्दर्द और सिर्भारी होने जैसी बीमारियों से परेशान रहते हैं व्रिशब राशी व्रिशब राशी का राशी स्वामी चेहरे के निचले हिस्से जैसे जबड़े, गले, कंधे आदी का प्रतिनिधित्व करती है अतह इस राशी के लोग गले में सूजन, जबड़ों में दर्द जैसी परेशानियों से घिरे रहते हैं इन्हें अपने शरीर के इन अंगों का खास ख्याल रखना चाहिए मितुन राशी मितुन राशी का राशी स्वामी मंगल है, जो की कंधे से लेकर हाथों और पैरों का प्रतिनिधित्व करता है इसलिए आपको अपने इन अंगों का खास ख्याल रखना चाहिए कर्क राशी का राशी स्वामी चंद्रमा है यह पेट संबंधी बीमारियों को उत्पन करता है पेट में अपच, गैस, उल्टी, दस्थ, पेट, दर्धिया आदी परेशानी हो सकती है इसलिए खानपान में विशेश को ताही बरतना चाहिए सिंग राशी, सिंग राशी का राशी स्वामी सूर्य है इसका प्रभाव हरिदय और रक्त पर होता है अतह सिंग राशी वाले लोगों को अपने हरिदय का खास ख्याल रखना चाहिए साथ ही समय समय पर रक्त की जाच करवाते रहना चाहिए कन्या राशी का राशी स्वामी पेट और आतों को अधिक प्रभावित करता है इसलिए इस राशी के जातक पेट दर्द आतों में सूजन कब्ज जैसी बीमारियों से ग्रस्त रहते हैं इन्हें अपने खानपान का विशेश ख्याल रखना चाहिए साथ ही अलकोहल के सेवन से बचना चाहिए तुला राशी का राशी स्वामी शुक्र है जो तवचा और किड्नी को प्रभावित करता है जब भी इनका राशी स्वामी नीचका होता है इन्हें तवचा संबंधी परेशानियों से गुज्रना पड़ता है व्रिष्चिक राशी का राशी स्वामी प्लूटो होता है जो की महिलाओं में होने वाले पीरियर्ज और ब्लेडर में परेशानिया पैदा करता है इन समस्याओं से बचने के लिए इन्हें अपना खास ख्याल रखना चाहिए साथ ही समय पर डॉक्टर से चेक अप करवाते रहना चाहिए धनू राशी धनू राशी वाले लोग अपनी जानगों, लिवक, कमर और पीठ वाले हिस्से में होने वाली तकलीफों से जूजते रहते हैं दर्द की इस परेशानी से बचने के लिए ज्यादा भाग दोड से बचें मकर राशी मकर राशी के जातक कमजोर हड़्ियों और घुटनों की परेशानी से ग्रस्त रहते हैं ये अपने काम के प्रती भी बहुत जुनूनी रहते हैं लेकिन अपनी बंती बिगरती सेहत की वजह से परेशान रहते हैं कुम्भ राशी का राशी स्वामी यूरेनस है जो दिल की बीमारियों अस्थमा और अर्थराइटिस जैसी बीमारियों को पैदा करता है यदि आप इन सभी बीमारियों से पीरित हैं तो तुरंत डॉक्टर से चेक करवाएं मीन राशी मीन राशी के लोग घुटनों के निचले हिस्से पैरों के तलवे और नाखून तूटने जैसी परेशानियों से घिरे रहते हैं इन्हें अपने शरीर के इन अंगों का खासत और पर ध्यान रखना चाहिए तो अब तो आप जान ही गए होंगे कि राशी के मताबिक आपको अपने शरीर के किन अंगों का ख्याल सबसे ज़्यादा रखना है तो दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसे लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताए यदि आपको ये विडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर करे